बढ़पन गाउं वर्तमान सेवा ग्राम में आ गए उन्होंने सोचा था कि जीवन की अंतिम घडियां वह बापू के आश्रम में बिताएंगे और वहीं वह अपने प्राण छोड़ देंगे गाउं के पास एक निर्जन सडक पर लेट गए यह खबर सब काम वालों को वह आश्रम वालों को मिली तो दूर दूर से आकर सबने पुर्चुरे शास्त्री को तडपते हुए देखा मगर कोई उनके पास नहीं गया अंतमी बापू को भी सूचना मिली जब बापू सूचना मिलते ही काम छोड़ कर उस सडक पर पहुँचे शास्त्री को सहारादिया और आश्रम ले गए सभी आश्रम वासी दूर दूर ही रहे कोई उनकी सेवा के लिए नहीं आया स्वयम बापू नहीं शास्त्री जी के घाव धोय उनकी मालिश की महीनों तक उनकी सेवा में जुटे रहे अंत में आश्रम के कार्य करताओं में भी हिम्मत आई वे भी मालिश और सेवा के काम में बापू की मदद करने लगे परन्तु बापू ने स्वयम किसी से उनकी सेवा के लिए एक बार भी नहीं कहा यह था बापू का बड़पन इस कहानी से शिक्षा मिलती है कि छोटे काम करके ही व्यक्ति बड़ा बनता है